करते हैं आपकी worksheet नंबर ट्वेंटी एट। तो पहले आप लोग इसे अच्छे से लेबल कर लेंगे, डेट डाल देंगे, क्लास सब्जेक्ट अपना नाम, अपने टीचर का नाम लिख लेंगे। बच्चों आज इकतीस तारीख है, आज इस साल का लास्ट डे है। आपको सबको Sunrise Study की तरफ से wish you very very happy new year 2021। आप लोगों के लिए ढेर सारी खुशियाँ लेके आए। तो बच्चों इस वाली वर्कशीट में मैं सिर्फ और सिर्फ आपको क्वेश्चन आंसर बताने वाली हूँ। अगर आप चाहते हैं आपको फुल एक्सप्लेनेशन के साथ आंसर मिले तो उसके लिए आप हमारी दूसरी वीडियो को देख सकते हैं। साथ ही साथ प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और यूज़ करा करें प्लेलिस्ट का, ताकि आसानी से आपको वीडियोस मिल सकें। अब यहाँ आपका लिखा है गद्यांश को पढ़कर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो चलिए हम लोग पढ़ लेते हैं। तो पहला प्रश्न लिखा है अंग्रेज वह लोटा क्यों खरीदना चाहता था। तो चलिए आंसर देखते हैं कि अंग्रेज क्यों खरीदना चाहता था लोटा। आप इसका आंसर यहाँ से लिखेंगे, अंग्रेजों को पुरानी और ऐतिहासिक चीज़ों के संग्रह का शौक था, इसलिए वह इस लोटे को खरीदना चाहता था। लिख सकते हैं आसानी से। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। अभी आपका अगला क्वेश्चन दिया गया है, बिलबासी जी को लोटा खरीदना नहीं था, फिर भी वे अंग्रेज से मोलभाव क्यों कर रहे थे, अनुमान लगाकर लिखिए। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं कि वो ऐसा क्यों कर रहे थे। अब इसका आंसर यहाँ से लिखेंगे कि बिलवासी जी को लोटा नहीं खरीदना था, फिर भी वे अंग्रेज से मोलभाव कर रहे थे क्योंकि वे उसको ऊंचे दामों पर बेचना चाहते थे। वो एक साधारण लोटा था लेकिन वो उसको ऊंचे दामों पर बेचना चाहते थे और लाला झाऊलाल का फायदा कराना चाहते थे। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। अब ये आपका तीसरा क्वेश्चन है, मेजर डगलस कौन थे। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं कि मेजर डगलस कौन थे। तो आप इसका आंसर यहाँ से लिखेंगे कि मेजर डगलस अंग्रेज के पड़ोसी थे और उनको भी पुरानी और ऐतिहासिक चीज़ों के संग्रह करने का शौक था। ठीक है, तो आप लिख सकते हैं आसानी से। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। अब यहाँ आपका जो लास्ट क्वेश्चन है ये आपकी गतिविधि है। तो लिखा है क्या होता यदि अंग्रेज को ऐतिहासिक वस्तुओं को खरीदने का शौक ना होता, कल्पना कर लिखिए। यानी अगर अंग्रेज को ऐतिहासिक वस्तु खरीदने का शौक नहीं होता तो क्या होता। तो चलिए इसका आंसर देख लेते हैं। तो आप बहुत छोटा सा और सिंपल आंसर लिखेंगे कि यदि ऐसा होता तो लाला झाऊलाल अपनी बीवी को पैसे नहीं दे पाते। ठीक है, क्यों? क्योंकि वो पैसे ही नहीं इकट्ठा कर पाते। अब उसने लोटा पाँच सौ रुपये का खरीदा, हम्म, और उसने लाला झाऊलाल ने वो पैसे लेके अपनी बीवी को भी दे दिए। ठीक है ना, तो इस तरह से सबसे मेन जो प्रॉब्लम आने वाली थी वो यही आती कि लाला झाऊलाल जो है वो अपनी बीवी को पैसे नहीं दे पाते। तो इस तरह से आप लिख सकते हैं आसानी से। चलिए आप खुद भी सोचेंगे कि और क्या हो सकता था अगर लाला झाऊलाल का वो लोटा नहीं बिकता तो। ठीक है, तो आपको जो लगता है आप वो आंसर लिखेंगे भी और मुझे भी कमेंट्स करके बताएंगे कि मैम ऐसा भी हो सकता है। ठीक है, चलिए तो आज की वर्कशीट को यहीं खत्म करते हैं। आज की वीडियो में बस इतने ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने मैं चाहूँगा सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ मैं चाहूँगा सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.